सभी को नमश्कार, मेरा नाम आदित्य सानी है, मैं इंडेक्शन प्रोग्राम सेल में वाईपी, यंग प्रोफेशनल की तरह से काम कर रहा हूँ और इस कंटेंट से जो मेरा रहना इंट्रेक्शन हुआ था, वो 2016 में हुआ था कब एक सूचना के रूप में ये कंटेंट मुझे मिला था, उसकी बाद एक्स्प्लोरेशन शुरू हुआ देरे-देरे, तैसे मैं अपने कालेज में एक प्रोग्राम काडिनेटर की तरह से मैंने कुछ वर्क्शॉप्स कराई, सब्जेक्ट पढ़ा हैं, और इस पर काम करते और वालेंटिरिंग की, कंटेंट का मुझे जो बेनेफिट हुआ, वो यह हुआ कि जो इस्ट्रस लेवल था, पहले जो अकसर हो जाया करता था, उसमें काफी कमी आई, एक शेरिंग मेरी ये है कि एक कालेज में जब इस्ट्रस लेवल बढ़ने लगा, तो मुझे वो मतलब जाब छोड़नी पड़ी, तो जैसे एक बात भीया ने कही थी, कि गाएं व्यक्ति से बंधी है, गौले से बंधी है, या गौला गाएं से बंधा है, वो चीज समझ में आई, तो जिसमें हम देख रहे थे कि हाँ ठीक है, जाब चली रही है, लेकिन जब जाब छोड़ रहे जे, तो समझ में आता है कि कौन किससे बंधा हुआ है, लेकिन अल्टिमेटली ये डिसिजन लिया गया फैमिली के लिए कि जॉब छोड़ना जादा बेटर है, फैमिली की प्राइटी वो जादा इंपोर्टेंट है, उसके बाद ए-ई-ई-सि-टी में आने का मौका मिला और सभाग्या से जो कंटेंट है उसी के प्रचार प्रसार में, मुझे अफसर मिल रहा है और मैं इसे काम को कर रहा हूँ, ये definite है कि कंटेंट के प्रति स्विकृती है, एक्स्प्लोरेशन अभी चली ही रहा है, कुछ जगे पर कई बार गल्तियां हो भी जाती है, ध्यान भी ज जा सकता है, ये है, धन्यवाद.